Hello friends, welcome back. So friends, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं टेन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। And I am sure about that कि अगर आप इन दस क्वेश्चंस को तैयार करके जाओगे तो आपके जो पासिंग मार्क्स होते हैं उन पासिंग मार्क्स से भी ज़्यादा बहुत अच्छे मार्क्स आने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जो आज का ये वीडियो है वो दोस्तों B A part third वाले बच्चों के लिए है, जिन्होंने अपने सब्जेक्ट के अंदर English literature लेकर के रखा हुआ है। और देखिए, जैसा कि पता है कि बी ए के अंदर आपके जितने भी एग्जाम्स होते हैं वो तीन होते हैं हर एक सब्जेक्ट के, ठीक है। तो आपका जो जिन भी लोगों ने English literature लेकर के रखा है उनका फर्स्ट पेपर जो होगा वो होगा History of English literature. अपनी आप बुक से नाम मैच कर लेना, History of English literature आपकी बुक का नाम होगा, ठीक है। और इस पूरी प्लेलिस्ट को मैंने अलग से कवर करके रखा हुआ है अपने ही इसी चैनल के ऊपर, ठीक है। तो उसका मैं प्लेलिस्ट भी दे दूंगा और अभी दिखा भी दूंगा कि कहाँ पर से आपको देखना है। तो History of English literature के अंदर आपको बहुत सारे टॉपिक्स मिलते हैं, जैसे रेनेसां क्या होता है, रिफॉर्मेशन क्या होता है, miracle play, morality play, university wits, Elizabethan age, और भी बहुत सारे विक्टोरियन एज, इन सारी चीज़ों से रिलेटेड आपको सा, सारे ही टॉपिक्स जो भी है मैंने ऑलरेडी कवर करके रखे हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हो जा करके। बट अभी यहाँ इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे टेन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को, जो कि आपके एग्जाम्स में आने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। सबसे पहला जो हमारा क्वेश्चन है that is कि what do you understand by the term Renaissance, ठीक है। ये जो रेनेसां के ऊपर दोस्तों, रेनेसां का आप इंट्रोडक्शन जरूर से याद करके जाना कि रेनेसां एक्चुअल में होता क्या है। Discuss the its impact of English literature, इसका इम्पैक्ट क्या है English literature के फील्ड में, ये सारी चीज़ें। ये दोस्तों जो क्वेश्चन है ये मतलब कि हंड्रेड परसेंट आपका श्योर है कि एक लॉन्ग क्वेश्चन में आना ही है, ठीक है। तो आप इसको अच्छे से, जितना अच्छे से हो सके उतने अच्छे से तैयार करके जाओ। मैंने इसको बहुत अच्छे से डिटेल में साथ, डिटेल के साथ में आप लोगों के साथ में शेयर किया था, और इसके साथ ही साथ में मैंने जो भी है पूरे नोट्स को भी आप लोगों के साथ में शेयर किया, ठीक है। तो आप लोग देखो जाकर के वीडियो जो मैंने आप लोगों के साथ में शेयर करी है, या फिर कहीं से भी आपको जहाँ से अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलती है, जहाँ से आपको समझ में आता है वहाँ से भी आप समझ सकते हो, ठीक है। बट मैं यहाँ पर एक बार एक्सप्लेन कर देता हूँ कि एक्चुअल में रेनेसां था क्या, कि जो रेनेसां जो मतलब होता है, इसका जो हिंदी में अर्थ जो होता है that is कि पुनर्जागरण या फिर आ, किसी चीज़ का रिवाइवल, रीबर्थ होना, ठीक है। जैसा कि हम सभी को पता है कि हमारे आ, जो भी एंशियंटर्स थे, ठीक है, उसके बाद में एंशियंट एज थी और हमारे यहाँ पर फिर मिडिल एज आई, देन हमारा क्या हुआ, मॉडर्न एज में कन्वर्ट हुए हम लोग, यानी कि मॉडर्न एज आई हमारी, ठीक है। तो एंशियंट टाइम में जैसा कि सबको पता है कि बहुत ही अच्छा चल रहा था, हमारे जो भी पूर्वज थे कितने अच्छे थे और बहुत ज़्यादा डेवलपिंग थे, बहुत ज़्यादा you know innovative थे, क्रिएटिव थे, अपने आ, अपने जो भी उनके साथ जो भी उन, उन्होंने साइंस के फ़ील्ड में भी बहुत ज़्यादा एक तरीके से बोले तो तरक्की करी थी और बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट करी थी। हाँ उतना ज़्यादा साइंस और टेक्नोलॉजी फील्ड में वो थोड़ा सा नहीं उतना ज़्यादा वो प्रोग्रेस कर पाए थे बट हाँ फिर भी उन्होंने बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस करी थी, ठीक है। जैसे जैसे कि अगर देखा जाए तो आयुर्वेद के क्षेत्र में, ठीक है, जहाँ पर वनस्पतियाँ वनस्पति जहाँ पर होती है किसानी खेती, ठीक है तो ये सारे जो भी हमारे एंशियंटर्स थे, पूर्वज थे, वो हमारे बहुत ही अच्छे तरीके से रहते थे। लाइक कि उनको इन सारी चीज़ों का बहुत ही अच्छा नॉलेज था। बट जब हमारी मिडिल एज आई एंशियंट के बाद में जब मिडिल एज आई तो वो हमारी सोसाइटी के लिए अच्छी नहीं साबित हुई। कैसे नहीं अच्छी साबित हुई? क्योंकि इस एज के अंदर मिडिल एज के अंदर हमको बहुत सारे वॉर्स देखने को मिलते हैं, युद्ध देखने को मिलते हैं। जैसे कि दो वर्ल्ड वॉर हुए थे, ठीक है। इसके अलावा जो वुमेंस की जो भी पोजीशन थी वुमेंस की लाइक स्थिति that was not so well आप सभी को पता है कि बाल विवाह का प्रथा या फिर जो भी जब भी कोई किसी भी औरत का जो भी था एक जो उसका हस्बैंड मरता था तब उसके साथ में उसको भी मरना रहता था लाइक जल करके, ठीक है? तो उस तरीके की जो भी चीज़ें थी बहुत ज़्यादा जो हमारी सोसाइटी के लिए अच्छी नहीं थी, वो सारी मिडिल एज के अंदर ही हमको दिखाई पड़ती, ठीक है? तो ये जो मिडिल एज थी वो हमारी सोसाइटी के लिए अच्छी नहीं थी, ठीक है? इसमें कोई भी प्रोग्रेस नहीं हुई, कोई भी डेवलपमेंट नहीं हुआ, कोई भी इनोवेटिव चीज़ भी नहीं क्रिएटेड हुई इवन, ठीक है? बट हमारा जब भी मॉडर्न एज आई तो मॉडर्न एज के अंदर जिस एज के अंदर हम लोग रह रहे हैं तो उसमें भी हम देखते हैं कि कितनी ज़्यादा साइंस टेक्नोलॉजी डेवलप कर रही है। इसके साथ ही साथ में कितनी ज़्यादा वुमेन पावर को भी इनकरेज किया जाता है, जो महिलाओं की स्थिति है उसको वो भी बराबर इक्वल है मतलब सभी लोग एकदम बराबर से रहते हैं, ठीक है। तो ये जब मिडिल एज और मॉडर्न एज के बीच का जो टाइम था, जब सारी चीज़ें सही हो रही थी, उसी चीज़ को रेनेसा बोलते हैं। लाइक कि पुरा, पुराने लोगों को अपने हम एंशियंटर्स को अडॉप्ट कर रहे थे, पुराने तरीके से रहना चालू कर रहे थे। हम अपनी आयुर्वेद की जो भी हमारे एंशियंटर्स बता गए थे कि किस तरीके से हमको दवाइयाँ लेनी है या फिर कोई भी बहुत सारी चीज़ें हमको बता गए थे कैसे कैसे रहना है, तो हम उनके अपने एंशियंटर्स को फॉलो कर रहे थे, ठीक है। तो यही चीज़ क्या थी दोस्तों, एंशियंटर्स को जो हम लोग फॉलो कर रहे थे और आगे आगे की साइंस और टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में आगे बढ़ रहे थे, लाइक राइटिंग को भी बहुत अच्छा किया जा रहा था साइंस और डेवलपमेंट के अलावा दोस्तों, साइंस और टेक्नोलॉजी के अलावा बहुत सारे अलग अलग फील्ड में लाइक आर्ट के क्षेत्र में और सिंगिंग, डांसिंग, इन सारी चीज़ों के ऊपर बहुत ज़्यादा अलग से वर्क किया जा रहा था, ठीक है। इसी चीज़ को क्या बोलते हैं दोस्तों, रेनेसा बोलते हैं। यानी कि यही पुनर्जागरण था कि हम अपने पुराने एंशियंटर्स को अडॉप्ट कर रहे थे, इसी वजह से इसको हम लोग रेनेसा बोलते हैं। रेनेसा का मतलब ही होता है किसी चीज़ का रीबर्थ, लाइक कि हमको पता था कि कैसे रहना है, बट हम वो सारी चीज़ें मिडिल एज में भूल गए थे, बट हम लोग अभी फिर से हम लोगों ने क्या किया, मॉडर्न एज आते आते वो सारी चीज़ों को फिर से अडॉप्ट करना स्टार्ट कर दिया अपने एंशियंटर्स को, ठीक है। तो यही क्या होता है दोस्तों, रेनेसा होता है। आई होप कि क्लियर हो गया होगा, ठीक है। इस क्षेत्र के अंदर हमको बहुत सारी टेक्नोलॉजी क्षेत्र में देखने को मिलती है। लाइक प्रिंटिंग प्रेस का भी हमको आविष्कार हो गया था। जो प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार होने से बहुत ज़्यादा एक तरीके से पूरी सोसाइटी के अंदर एक बहुत ज़्यादा, जैसे कि आजकल के टाइम पे आप देखते हो कि चैट जीपीटी चैट जीपीटी चल रहा है इस तरीके से, तो वैसा ही कुछ जब आपके लाइक जब आपका प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार हुआ था तब उस उस समय भी बहुत ज़्यादा लोग एक्साइटेड थे उस चीज़ को लेकर के, क्योंकि ट्रांसलेशन का भी लोग आपस में कम्युनिकेट कर सकते थे, अलग अलग कंट्रीज़ के लोग ट्रांसलेट करके, और साथ में बहुत ही you know कि अगर किसी को कुछ लिखना होता था तो वो डायरेक्ट उन सारी चीज़ों को टाइप करके बुक्स पब्लिश कर सकता था और लोगों को एजुकेट कर सकता था। तो प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार इस टाइम का बहुत बड़ी, मतलब एक तरीके से बहुत ज़्यादा बड़ी खोज मानी जाती है, ठीक है। तो I hope कि इतना काफ़ी रहेगा रेनेसां के बारे में बताने के लिए। बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आपको डिटेल में जाननी चाहिए और आपको ये सारी चीज़ें लिखनी भी है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस वजह से ही मैंने यहाँ पर पहले ही क्वेश्चन के ऊपर सबसे ज़्यादा मैंने आप लोगों को थोड़ा टाइम दिया, ठीक है। तो आप लोग थोड़ा सा इसको अच्छे से तैयार करके जाइए, क्योंकि ये क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट मिलेगा ही, रेनेसां क्या होता है और उससे रिलेटेड उसका इम्पैक्ट English Literature में क्या है, ठीक है। अब जो दूसरा क्वेश्चन है वो है दैट इज रिफॉर्मेशन। हाँ, रिफॉर्मेशन के ऊपर आपका शॉर्ट क्वेश्चन भी आ सकता है, लॉन्ग क्वेश्चन भी आ सकता है। कई बार ऐसा होता है कि लॉन्ग क्वेश्चन इससे नहीं आते, बट हाँ शॉर्ट क्वेश्चन इससे जरूर आता है, ठीक है। तो आप रिफॉर्मेशन को भी अच्छे से तैयार करके जाइएगा कि write a note on the reformation. Reformation का मतलब क्या कि रिफॉर्म, किसी चीज़ का हम क्या कर रहे थे, रिफॉर्म कर रहे थे, ठीक है। तो वो ये सारी इस सारी चीज़ों के बारे में ऑलरेडी मैंने वीडियो में डिस्कस करके रखा हुआ है, ठीक है। उसका लिटरेचर क्या था, English Literature की फील्ड में वो सारी चीज़ें हमको डिस्कस करनी है, यहाँ पर बतानी है। देन आपका मिरेकल प्ले, मोरालिटी प्ले आता है, ठीक है। इन सारी प्लेस को अच्छे से पढ़ करके जाना। हाँ, लॉन्ग में तो नहीं, हाँ ये शॉर्ट में आपसे पूछे जा सकते हैं कि मिरेकल प्ले, मोरालिटी प्ले क्या हो सकते हैं, ठीक है। या फिर कई बार लॉन्ग में भी पूछ लिया जाता है, ऐसा कुछ है नहीं, बट हाँ जितने भी यहाँ पर दस क्वेश्चन है, अगर आप दस क्वेश्चन को भी अच्छे से करके जाओगे आपके बहुत ही अच्छे मार्क्स आने वाले हैं, ठीक है। एक चीज़ मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, यहाँ पर देखो, आप जब मेरे चैनल पर जाओगे तो आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। फिर इधर ही एक प्लेलिस्ट का ऑप्शन आ रहा होगा। प्लेलिस्ट की जैसे ही आप ऑप्शन में क्लिक करोगे बहुत सारी आपके पास में प्लेलिस्ट खुल करके आ जाएंगी, ठीक है। इसमें से आप देख सकते हो नीचे जा करके History of English Literature के तरीके मैंने यहाँ पर ये बनाया था। यहाँ पर देखो इस तरीके से आपको एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी, Renaissance History of English Literature, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों आप ये वाली प्लेलिस्ट को भी देख सकते हो, टाइप जो फॉर्म्स ऑफ ड्रामास की, ठीक है। तो ये भी प्लेलिस्ट को देख सकते हो। ये दोनों ही जो भी प्लेलिस्ट है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप इस पूरी प्लेलिस्ट के अंदर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपको सारे ही टॉपिक्स मिल जाएंगे, ठीक है। History of English Literature मैंने पूरा आप ही लोगों के लिए बना करके रखा हुआ है। इधर से आप देख सकते हो कि रेनेसां क्या होता है, रिफॉर्मेशन क्या होता है, देन एलिजाबेथन एज क्या होती है। लास्ट ईयर के कुछ एक क्वेश्चन पेपर्स को मैंने डिस्कस करके रखा हुआ है। यूनिवर्सिटी विट्स क्या होते हैं, सोनेट और Elizabethan poetry, miracle play, morality play, ठीक है। अगर ये सारे यहाँ पर से अगर आपको चीज़ें नहीं समझ में आई, क्योंकि कई बार मैंने किया गया था, थोड़ा वीडियो की स्पीड वहाँ पर से ज़्यादा थी। तो आप इधर के कुछ एक ऐसे वीडियोस को देख सकते हो। ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है बट यहाँ पर जो समझाने का मेथड है वो पूरा ही सब्जेक्टिव प्रोसेस में, ठीक है। अगर आप यहाँ पर सिर्फ इस वाली वीडियो को देखोगे तो आपको बहुत बेटर तरीके समझ में आने वाला है रेनेसा के बारे में, रेनेसा होता क्या है, ठीक है। तो इस वाली वीडियो को देख लेना, रिफॉर्मेशन वाली वीडियो को देखना, ह्यूमनिज्म क्या होता है, देन मोरालिटी प्ले इधर से देखो, यूनिवर्सिटी विट्स देखो, ठीक है। आप देख रहे हो ना इस इस जगह से एलिजाबेथन एज के ऊपर है, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों शेक्सपियरियन एज हो गया, और यहाँ पर मेटाफिजिकल पोइट्री हो गया, न्यू क्लासिज्म एज हो गया, रोमांटिक एज हो गया, एंग्लो सैक्सन एज हो गया, देन आपका history and development English poetry का हो गया। तो ये सारी चीज़ें हैं, आप सारी चीज़ों को अच्छे से पढ़ लेना। यहाँ पर आपको सारे नोट्स भी मिल जाएंगे, ठीक है। जैसे ही आप क्लिक करोगे वैसे ही आपको सारी चीज़ें लिखी हुई, लाइक मैंने हैंड रिटन नोट्स टाइप के हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हो वापस जाकर के ये प्लेलिस्ट आप चेक कर लेना, ठीक है। तो अभी बात करते हैं फिर मिरेकल एंड मोरालिटी प्ले के अलावा दोस्तों यूनिवर्सिटी विट्स से रिलेटेड आपको क्वेश्चंस को तैयार करना है अच्छे से, ठीक है। यूनिवर्सिटी विट्स क्या होता है, देन आपका यूनिवर्सिटी विट्स के अंदर आपके सेवन राइटर्स, यानी एक तरीके से स्कॉलर्स बोल लो, राइटर्स बोल लो, ऑथर हो गए, ठीक है, वो आते हैं जो कि बहुत ज़्यादा वेल एजुकेटेड पढ़े लिखे यूनिवर्सिटी से पढ़े लिखे थे, ठीक है। तो उनसे रिलेटेड आपका कुछ एक क्वेश्चन बनता है। देन आपकी एलिजाबेथन पोइट्री के ऊपर दोस्तों एक आपको ऐसे लिखना होगा, या फिर एलिजाबेथन एलिजाबेथन एज के ऊपर आपको पूछा जा सकता है डायरेक्ट वे में। तो एलिजाबेथन एज को गोल्डन एज के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि इस समय बहुत ही, क्योंकि इंग्लैंड के अंदर क्वीन एलिजाबेथ का शासन था, इस वजह से एलिजाबेथन एज इसकी, इस एज को नाम से बोलते हैं, ठीक है। और इस शासन काल में बहुत ज़्यादा इसको गोल्डन एज इस वजह से बोलते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हुआ था, ना केवल साइंस और टेक्नोलॉजी का, डांस, सिंगिंग और और लिटरेचर, हर एक फील्ड में बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हुआ था। इसी एज, इसी समय में दोस्तों शेक्सपियर भी थे, तो इस एज को, एलिजाबेथन एज को ही दोस्तों शेक्सपियरन एज के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों मेटाफिजिकल पोइट्री क्या होती है, ये भी आपको पढ़ करके जाना है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देन नियो क्लासिज्म क्या होता है दोस्तों, इसके ऊपर आपको नोट लिखना है, इसको बताना है। नियो क्लासिज्म के ऊपर भी बहुत ज़्यादा डिटेल से आपको पढ़ना है, ठीक है। अभी आपके पास में थोड़ा ज़्यादा समय है, आप पढ़ करके जा सकते हो। देन आपको ग्रोथ ऑफ नॉवेल, नॉवेल की ग्रोथ किस तरीके से, इसके ऊपर मैंने अलग से एक वीडियो बना करके रखा हुआ है। देन रोमांटिक एज के ऊपर मैंने अलग से एक वीडियो बना करके रखा है, उसको देखो जा करके। और रोमांटिसिज्म और क्लासिसिज्म के बीच को आपको थोड़ा डिफाइन करना है, उनके बीच के डिफरेंस को। देन आपको यहाँ पर विक्टोरियन एज क्या होती है, लाइक विक्टोरियन एज से रिलेटेड आपको विक्टोरियन लिटरेचर से रिलेटेड आपको कुछ एक क्वेश्चंस को बताना है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों एक ग्यारह नंबर मुझे अलग से एक तरीके का क्वेश्चन बनाना पड़ा, क्योंकि आपसे शॉर्ट क्वेश्चन कुछ बार कई बार पूछा जा सकता है, लाइक किस तरीके के कीवर्ड, जैसे कि प्रॉब्लम प्ले क्या होता है, ठीक है, ड्रामा ऑफ आइडिया क्या होता है, थिएटर ऑफ एब्जर्ड क्या होता है, देन पोइटिक ड्रामा क्या होता है। ये सारे क्वेश्चंस जो है बार बार आपके शॉर्ट क्वेश्चंस में पूछे जाते हैं, तो आप इनको तैयार करके चार चार नंबर अपने अच्छे से पक्के कर सकते हो, ठीक है। तो इतना ही है सिलेबस, कोई बहुत ज़्यादा नहीं है। अगर आप अच्छे ढंग से पढ़ोगे जा करके दस क्वेश्चन को, ग्यारह क्वेश्चन को अच्छे से प्रिपेयर कर लोगे, आपके बहुत ही अच्छे मार्क्स आने वाले हैं, ठीक है। तो चलो अभी स्टार्ट करो पढ़ना, और मेरी तरफ से आप सभी लोगों को बेस्ट ऑफ लक। दोस्तों वीडियो अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ उसको लाइक किया करो, कमेंट करके बताया करो कि किस तरीके का आपको कैसा लगा वीडियो, अच्छा लगा या फिर कोई भी गलती जहाँ पर देखो कुछ ऐसा लगा हो जहाँ पर इम्प्रूवमेंट होना चाहिए, तो please at least let me know in the comment box so that I can improve it more and you know कि आप तक वो सारी इन्फॉर्मेशन, जानकारी, बातचीतें पहुँच पाएँ जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, नेसेसरी है, ठीक है। और कोई भी ऐसी बात लगी जिससे मैं आपकी हेल्प कर सकता हूँ तो प्लीज़ मुझे आप बता सकते हो, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, thank you and bye.